जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Vijaypath Defence Education में। इस वीडियो में डिस्कस करेंगे 29 दिसंबर 2020 के डेली के करंट अफेयर, जो कि आपके आने वाले सभी एग्जामों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हमारा आने वाला एग्ज़ाम रेलवे, एनटीपीसी और हिमाचल के जितने भी SSC के एग्ज़ाम हैं उन सभी के लिए हमारा डेली का करंट अफेयर आप सबके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आप हमारा बेसिक फाउंडेशन का कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि रहेगा एक साल के लिए और आपको दिलवाएगा 100% श्योर सक्सेस और कवर करवाएगा आपके आने वाले सभी अपकमिंग स्टेट और सेंटर गवर्नमेंट एग्जामों को। इसमें आप अपनी तैयारी बिल्कुल बेसिक के साथ स्टार्ट कर सकते हैं। इसमें आपको मिलेंगी online test series, special notes और बुक्स। सो जल्दी से जल्दी 100% श्योर सक्सेस के लिए आप अपना बेसिक फाउंडेशन का कोर्स Vijaypath Defence Education में स्टार्ट कर सकते हैं। सो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है वीडियो का, जारी रिपोर्ट के अनुसार देश में 100 बीएफएसआई फर्मों में कौन सा स्थान शीर्ष पर रहा है? तो अभी हाल ही में जो एक रिपोर्ट रिलीज हुई है उसमें जो सबसे पहले स्थान पर कौन सा रहा है, तो उसमें जो रहा है वो है हमारा H D F C. H D F C bank जो है वो 100 बी एफ एस आई फर्मों में सबसे टॉप स्थान पर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झटपट प्रोसेसिंग नामक एक पहल किसने शुरू की है? तो who has start a new initiative which is called instant processing. तो झटपट प्रोसेसिंग जो है ये स्टार्ट की गई है आयकर विभाग के द्वारा, इनकम टैक्स जो ऑफिस है उनके द्वारा ये एक नई पहल स्टार्ट की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को सफलतापूर्वक करने वाला छठा राज्य कौन सा है? तो ऐसा कौन सा राज्य है जिसने ईज ऑफ डूइंग को जो है वो कंप्लीट करके दिखाया है, सफलतापूर्वक कंप्लीट करके दिखाया है। हिमाचल में भी ईज ऑफ डूइंग जो है वो लागू है और राजस्थान ने जो है इसको हाल ही में सफलतापूर्वक करके दिखाया है। नेक्स्ट वन है, किस शहर में दो ट्राइब्स इंडिया शोरूम का उद्घाटन किया गया है? तो अभी हाल ही में ऐसी कौन सी दो सिटी हैं जहां पे ट्राइब्स इंडिया शोरूम का उद्घाटन किया गया है? तो वो हैं दो सिटीज़ हमारी ग्वालियर और कोलकाता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी कंपनी पूर्वोत्तर क्षेत्रीय विद्युत व्यवस्था सुधार परियोजना को लागू कर रही है? तो ऐसी कौन सी कंपनी है जो इम्प्लीमेंट कर रही है north east regional power system improving project? तो ऐसी हमारी कंपनी का नाम है power grid. Most important question है, काफ़ी न्यूज़ में जो है ये कंपनी रहती है। नेक्स्ट वन है, किस राज्य के उच्च न्यायालय में ई सेवा केंद्र का उद्घाटन किया गया है? तो in which state high court has e Seva Kendra has been inaugurated. तो ऐसा कौन सा हमारा राज्य का उच्च न्यायालय है जहां पे ई सेवा केंद्र का उद्घाटन किया गया है? तो उस राज्य का नाम है त्रिपुरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के पूर्व बल्लेबाज जॉन एड्रिक का निधन हुआ है? तो ऐसे कौन सी कंट्री के फॉर्मर बैट्समैन थे जिनका हाल ही में निधन हुआ है, जिनका नाम है जॉन एड्रिक? तो ये जो थे ये थे इंग्लैंड के पूर्व बल्लेबाज।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के सबसे बड़े हॉकी स्टेडियम की स्थापना कहाँ की जाएगी? सो, ऐसा कौन सा हमारा हॉकी का स्टेडियम है जहाँ पे अभी स्थापना की गई है? Where will India largest hockey stadium be set up? तो ये की गई है ओडिशा में। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट वन है, किस शहर में आर्या राजेंद्र भारत की सबसे कम उम्र की मेयर बनी है? तो भारत की जो सबसे कम उम्र की मेयर बनी है ऐसे कौन से शहर में बनी है? तो उनका, उस शहर का नाम है तिरुवनंतपुरम। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि तिरुवनंतपुरम जो है वो भारत के किस राज्य में पड़ता है। नेक्स्ट है हमारा लास्ट क्वेश्चन वीडियो का, किस राज्य सरकार ने पीआर इनसाइट नामक मोबाइल ऐप और वेब पोर्टल लॉन्च किया है? तो ऐसी कौन सी स्टेट गवर्नमेंट है जिन्होंने पीआर इनसाइट मोबाइल ऐप और उसके साथ में वेब पोर्टल लॉन्च किया है? तो ऐसी राज्य सरकार का नाम है पंजाब। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि पंजाब के मुख्यमंत्री जी का नाम क्या है। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी। आप हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, इसमें आपको मिलेंगी डे टू डे के करंट अफेयर और साथ में स्टडी मटेरियल और साथ में आपको डेली के डेली जॉब अलर्ट से रिलेटेड न्यूज़ बताई जाती हैं। आप हमारा श्योर बैच स्टार्ट कर सकते हैं सी एच एस एल और एम टी एस का, साथ में Himachal Pradesh को दिलवाएगा सक्सेस 2021 के लिए। सो जल्दी से जल्दी Vijaypath Defence Education में आप अपना श्योर बैच स्टार्ट कर सकते हैं। आई होप वीडियो आपको अच्छी लगे। वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।